Hello students, today we will discuss about semiconductor and its type. देखिए लास्ट वीडियो में हमने Intrinsic Semiconductor के बारे में आपको डिटेल स्टडी करवाई थी। तो Intrinsic Semiconductor बच्चों, अ, मैंने बताया था प्योर फॉर्म में होता है। जो प्योर फॉर्म का मतलब वहाँ पर हम किसी भी इंप्योरिटी को ऐड नहीं करते, यानी कि सिंगल फॉर्म में होता है। जैसे जर्मेनियम का हमने यूज किया था, सिलिकॉन, अ, सेमीकंडक्टर हमने लिया था। वहाँ पर क्या था बच्चों, जितने नंबर ऑफ, अ, डेंसिटी हमारी इलेक्ट्रॉन की होती है उतनी नंबर डेंसिटी होल की होती है, यानी कि दोनों के इफेक्ट से जो Intrinsic Semiconductor है उसमें से करंट फ्लो करता है। अब Intrinsic Semiconductor डिपेंड करता है बच्चों टेम्परेचर पर, ठीक है। Intrinsic Semiconductor किस पर डिपेंड करता है? टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। वैसे तो डिटेल इसकी वीडियो है वो आप जरूर देखें, फिर भी मैं थोड़ा सा इसके बारे में आपको आइडिया दे देता हूं, ठीक है। तो टेम्परेचर डिपेंडेंट है, Intrinsic Semiconductor क्या है? टेम्परेचर डिपेंडेंट है। अगर जीरो केल्विन टेम्परेचर पर इसको देखते हैं बच्चों, ठीक है, जीरो केल्विन टेम्परेचर पर यहाँ पर कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, ठीक है, कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन, यानी कि यहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी? जीरो होगी, क्योंकि zero kelvin absolute zero kelvin temperature पर सारे के सारे जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन हैं वो कोवलेंट बॉन्ड के साथ जुड़े होते हैं। जैसे सिलिकॉन का अगर हम देखें तो सिलिकॉन दूसरे सिलिकॉन एटम के साथ, ठीक है, वो कोवलेंट बॉन्ड के साथ जुड़ा होता है, यानी कि उसके जो फोर वैलेंस इलेक्ट्रॉन हैं दूसरे जो नेबरिंग सिलिकॉन एटम है उसके फोर वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ कोवलेंट बॉन्ड के साथ वो जुड़े होते हैं, यानी कि उनको ब्रेक करने के लिए, देखो ये कोवलेंट बॉन्ड है, ये क्या है बच्चों? कोवलेंट बॉन्ड है। इस कोवलेंट बॉन्ड को तोड़ने के लिए, ब्रेक करने के लिए काफी ज्यादा अमाउंट में एनर्जी की जरूरत पड़ती है, जिसको हम आयनाइजेशन एनर्जी बोलते हैं, ठीक है। तो आयनाइजेशन एनर्जी यहाँ पर ज्यादा देनी पड़ेगी, ठीक है। अब जीरो केल्विन टेम्परेचर पर जबकि यहाँ से कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो हमारा जो Intrinsic Semiconductor है वो एज ए इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। और हमने यह भी जिक्र किया था बच्चों, जो हमारा सेमीकंडक्टर है उसकी कंडक्टिविटी इंसुलेटर और कंडक्टर के बीच की रहती है, यानी कि एक टाइम पे वो क्या होता है, इंसुलेटर होता है, और दूसरे टाइम पर वो क्या होता है, कंडक्टर होता है, ठीक है। तो Intrinsic Semiconductor के बारे में ये आपको बिल्कुल पता लगना चाहिए, ठीक है। जबकि अगर हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं इसका, ठीक है, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का अगर टेम्परेचर हम इंक्रीज करते हैं तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है, यानी कि थर्मल, थर्मली जनरेटेड जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ से निकलेंगे। अब होगा क्या कि जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जनरेट होंगे बच्चों उतने ही नंबर ऑफ होल जनरेट होंगे, ठीक है। यानी कि जो कंडक्टिविटी है दोनों पर डिपेंड करती है, ठीक है। और दूसरा डिपेंड करेगी कंडक्टिविटी इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की वो फॉरबिडन गैप पर, ठीक है। तो अभी ये डिटेल आप लास्ट वीडियो में जो हमने प्रीवियस वीडियो किया है बच्चों उसको जरूर देखें, मैंने इसलिए इसका थोड़ा सा पार्ट आपको समझाया। अब हम चलते हैं आज के टॉपिक पर, ठीक है। तो आज का टॉपिक क्या है बच्चों? Extrinsic semiconductor, ठीक है। Extrinsic semiconductor, extrinsic semiconductor में सबसे पहले हमारा आता है एन टाइप सेमीकंडक्टर और सेकंड नंबर पर आता है पी टाइप सेमीकंडक्टर। तो Extrinsic semiconductor हम क्यों बनाते हैं बच्चों? जो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी तो क्या है, बहुत कम है, यानी कि टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे बच्चों, एक सर्टेन इंप्योरिटी ऐड कर देंगे किसमें, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में, यानी कि प्योर सेमीकंडक्टर में, ठीक है। प्योर सेमीकंडक्टर में हम क्या करेंगे, इंप्योरिटी ऐड करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, इंप्योरिटी। अब इंप्योरिटी हमारे पास यहाँ पर टू टाइप ऑफ इंप्योरिटी है, एक तो है पेंटावैलेंट और एक है ट्राइवेलेंट। तो सबसे पहले हम पेंटावैलेंट इंप्योरिटी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। पेंटावैलेंट का मतलब क्या है बच्चों, जैसे फास्फोरस है, आर्सेनिक है, ठीक है। तो ये हमारे पास एग्जाम्पल है, ये हमारे पास कुछ एग्जाम्पल हैं इंप्योरिटी ऐड करने के, ठीक है। तो वहाँ हम देखेंगे कि चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो नेबरिंग एटम के साथ कोवालेंट बॉन्ड में हैं, ठीक है, ऑक्टेट पूरा करेंगे। और जो यहाँ से फिफ्थ इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पर एक्स्ट्रा होगा, ठीक है, वो, अ, सरप्लस इलेक्ट्रॉन होगा। और वही सरप्लस इलेक्ट्रॉन बच्चों यहाँ पर कंडक्टिविटी बढ़ाने का काम करेगा, यानी कि नंबर डेंसिटी इलेक्ट्रॉन की यहाँ पर ज्यादा होगी और होल की डेंसिटी कम होगी, ठीक है। उसके बाद देखो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें बच्चों, देखिए अब हम उसको इंक्रीज कैसे करेंगे, ठीक है, इंक्रीज हम कैसे करेंगे। तो बच्चों आ, आपके सामने देखो मैंने कुछ बातें लिखी हैं, ठीक है। अब इन बातों में मैंने ये आपको बता दिया कि जो हम Semiconductor है हमारा, जो हमारा Semiconductor कैसा है, प्योर Semiconductor है, अगर उसकी कंडक्टिविटी को इंक्रीज करेंगे तो हम क्या करेंगे, क्या करेंगे बच्चों, उसमें इंप्योरिटी ऐड करेंगे, ठीक है। यानी कि हम स्मॉल नंबर से किसी सूटेबल एटम को रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। और जिस एटम से हम रिप्लेस करेंगे वो कैसा होगा, पेंटावेलेंट होगा। कैसा होगा, यहां पर हम किसकी बात करेंगे, पेंटावेलेंट की। तो बच्चों जो ये प्रोसेस है इंप्योरिटी ऐड करने का जो प्रोसेस है, ठीक है, किसमें, प्योर Semiconductor में, उसको हम बोलते हैं डोपिंग करना। क्या बोलते हैं, डोपिंग करना, ठीक है। तो और जो इंप्योरिटी ऐड करेंगे उसको हम बोलते हैं बच्चों डोपेंट। उसको क्या बोलेंगे, डोपेंट। जैसे मैंने फास्फोरस का एग्जांपल दिया, आर्सेनिक का एग्जांपल दिया, जो कि पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है, उनको हमने ऐड किया है तो वो डोपेंट है। क्या है बच्चों, डोपेंट। तो इंप्योर Semiconductor बनेगा हमारे पास। क्या बनेगा, पहले प्योर था, अब हमने उसमें इंप्योरिटी ऐड कर दी, यानी कि सर्टेन एटम को रिप्लेस कर दिया, ठीक है। तो हमारा जो Semiconductor है वो इंप्योर Semiconductor हो गया, ठीक है। और उसको हम बोल, बोलेंगे बच्चों डोप्ड। क्या बोलेंगे, डोप्ड Semiconductor. क्या बोलेंगे, डोप्ड Semiconductor. अब ऐसा तो नहीं है बच्चों कि हमने एक एटम सिलिकॉन एटम का निकाला, उसकी जगह एक फास्फोरस का एटम डाल दिया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो इसका क्राइटेरिया है, ठीक है। एक जैसे यहां पर याद रखेंगे आप, ten to power seven atom में से कितने में से, ten to power seven atom में से वन एटम को हम रिप्लेस करेंगे। क्या करेंगे, ten to power seven atom में से वन एटम को यहां रिप्लेस कर सकते हैं। किससे, डोपेंट एटम से। किससे, डोपेंट एटम से, ठीक है बच्चों। तो यहां पर ये आपका पूरा प्रोसेस यहां पर क्लियर हो जाना चाहिए। डोपिंग क्या होती है, इंप्योरिटी क्या होती है, डोप्ड Semiconductor क्या होता है, ठीक है। तो यहां तक आपको कोई भी समस्या यहां पर आने वाली नहीं है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट चलते हैं। तो अब देखो बच्चों, आपके लिए मैंने थोड़ा सा आसान करके रखा है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लो।
और नोट्स बच्चों खुद आप तैयार करें। देखिए मैंने क्या लिखा है, इन दैट केस जैसे ही हम इंप्योरिटी ऐड करेंगे, जैसे इंप्योरिटी ऐड करेंगे किसकी, फास्फोरस की करेंगे, आर्सेनिक की करेंगे, तो जो फोर इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, फोर इलेक्ट्रॉन है, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी के फोर इलेक्ट्रॉन है, वो कहां पर यूज होंगे, are use to form covalent bond. वो कोवालेंट बॉन्ड को बनाने में यूज होंगे किसके साथ, फोर नेबरिंग सिलिकॉन या जर्मेनियम एटम के साथ। यानी कि जो चार इलेक्ट्रॉन है वो चारों इलेक्ट्रॉन कोवालेंट बॉन्ड बनाएंगे किसके साथ, नेबरिंग एटम के साथ, सिलिकॉन का। अगर हम सिलिकॉन का क्रिस्टल ले रहे हैं तो सिलिकॉन का हम लेंगे, अगर जर्मेनियम का लेंगे तो जर्मेनियम के साथ बनाएंगे। अब होगा क्या बच्चों, वहां से पांचवा इलेक्ट्रॉन है जो फिफ्थ इलेक्ट्रॉन है, फिफ्थ इलेक्ट्रॉन वहां पर एक्स्ट्रा होगा, सरप्लस बचेगा। और बच्चों वो ही फिफ्थ इलेक्ट्रॉन यहां पर पूरी पिक्चर को हमारी क्लियर करेगा, ठीक है। यानी कि वो लूजली बाउंड होगा। क्या होगा, लूजली बाउंड होगा किसमें, पेरेंट एटम में। किसमें, पेरेंट एटम में। तो इसी एक्स्ट्रा वैलेंस इलेक्ट्रॉन को, जो हमारे पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, वो क्या करेगा बच्चों, डोनर एनर्जी लेवल क्रिएट करेगा। क्या करेगा, अभी मैं आपको इसको देखो एक बार समझ लो, उसके बाद हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। डोनर एनर्जी लेवल क्या करेगा, क्रिएट करेगा। अब जब डोनर एनर्जी लेवल क्रिएट होगा तो जो इलेक्ट्रॉन है बच्चों डोनर एनर्जी लेवल से आसानी से जंप करेंगे कहां, कंडक्शन बैंड में। कहां, कंडक्शन बैंड में, ठीक है। अगर हम थोड़ी सी भी एनर्जी उसको दे दें, ठीक है, थोड़ी सी भी स्मॉल अमाउंट ऑफ एनर्जी अगर हम सप्लाई करें तो जो डोनर लेवल से इलेक्ट्रॉन आसानी से जंप करेगा किसमें, कंडक्शन बैंड में जंप करेगा। और हमने यही करना है बच्चों, ठीक है। तो हमारा मकसद भी क्या है भी ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हमारे कहां जाने चाहिए, कंडक्शन बैंड में जाने चाहिए। किसमें, कंडक्शन बैंड में, ठीक है। तो अब देखो नेक्स्ट चलते हैं। ये देखिए अब यहां से आपको पूरा पिक्चर आपको क्लियर हो जानी चाहिए बच्चों, ठीक है। देखिए यहां पर देखो हमारे पास सिलिकॉन एटम है और सिलिकॉन एटम के फोर वैलेंस इलेक्ट्रॉन को यहां पर शो किया गया है, जबकि ये वैलेंसी खाली है। ये क्या है, वैलेंसी खाली है, यानी कि नेबरिंग एटम के फोर और यहां पर इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, ठीक है। अब हमने क्या करना है, देखो हमारे पास ये क्रिस्टल है, यहां पर सिलिकॉन है, ये सिलिकॉन का पूरा Semiconductor है, ठीक है, समझ में आया बच्चों। तो हमने यहां भी हमारा सिलिकॉन था, यहां क्या था, सिलिकॉन था। अब इस सिलिकॉन को हमने यहां से रिप्लेस कर दिया, किसके साथ है, फास्फोरस के साथ। अब फास्फोरस पर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बच्चों, वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं फाइव।
अब आपको पता है बच्चों, जो फास्फोरस है, फास्फोरस का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 15, ठीक है। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है बच्चों one S two, two S two, two P six, three S two, three P three. अब देखो ये आउटर मोस्ट सेल है, ठीक है। आउटर मोस्ट सेल में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है? 5 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अब देखो 1, 2, 3 और ये 4, ठीक है। अब ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन हमारा फाल-, फालतू है, इसको हम बोलते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन, जो हमारा सरप्लस है। मैंने क्या बताया था, यही बच्चों यहाँ पर हमारे काम आएगा, ठीक है। आया समझ में? अब देखो यानी कि हमने क्या कर दिया, adding phosphorus to pure silicon crystal. हमने क्रिस्टल किसका लिया, सिलिकॉन क्रिस्टल लिया, जिससे क्या होया यहाँ पर हमारे पास सरप्लस इलेक्ट्रॉन आ गया, ठीक है। और वो क्या हो गया बाद में जाकर फ्री इलेक्ट्रॉन। हम उसी को बोल रहे हैं बच्चों, ये फ्री है। देखो यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये फ्री है, ये, ये, ये दोनों जुड़े हुए हैं, ये भी कोवालेंट बॉन्ड के साथ जुड़े हुए हैं, ये भी कोवालेंट बॉन्ड, ये कोवालेंट बॉन्ड है बच्चों। ये जो आप लाइनें देख रहे हैं ये क्या है, ये क्या है, कोवालेंट बॉन्ड, शेयरिंग हो रही है, ठीक है, शेयरिंग हो रही है किसके साथ, कोवालेंट बॉन्ड के साथ, ठीक है। आया बच्चों समझ में? ठीक है। तो ये अनबाउंड इलेक्ट्रॉन है, ये क्या है, अनबाउंड इलेक्ट्रॉन, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं बच्चों, ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। तो बहुत आपको ये टॉपिक आसान होने वाला आपके लिए, ठीक है, टॉपिक आपके लिए बहुत आसान होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, अ, यहाँ पर देखो, अब जैसे ही हमने इंप्योरिटी को यहाँ पर ऐड कर दिया, ठीक है, इंप्योरिटी को यहाँ पर ऐड कर दिया, देखो ये इंप्योरिटी हमने देखो यहाँ पर फास्फोरस का हमने कितना दिखाया, 5 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो 5 में से एक इलेक्ट्रॉन, ये देखो ये एक इलेक्ट्रॉन क्या है, ये फ्री इलेक्ट्रॉन बच गया, ठीक है, सरप्लस है, सरप्लस है, ठीक है। अब ये सरप्लस जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ एग्जिस्ट करेगा, अगर हम एनर्जी बैंड देखें, ठीक है। देखो ये साइड में ग्राफ है, ये हमारा कंडक्शन बैंड है, ये क्या है कंडक्शन बैंड, ये हो गया वैलेंस बैंड, ये क्या हो गया वैलेंस बैंड, और बीच का जो हमारा ये बैंड गैप है। अब हमने यहाँ पर क्या लिया, सिलिकॉन लिया, तो सिलिकॉन का एनर्जी गैप कितना होता है, 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सिलिकॉन का 1.1 इलेक्ट्रॉन होता है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो हमारे पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये हम क्या है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अब जैसे ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर यहाँ से जाएगा, यहाँ जाएगा, तो इसको क्या करना पड़ेगा? 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को कवर करना पड़ेगा, यानी कि इतनी एनर्जी इसको देनी पड़ेगी, ठीक है, इतनी एनर्जी देनी पड़ेगी ना, ये तो बहुत ज्यादा एनर्जी है, ठीक है। तो जीरो केल्विन टेम्परेचर से अगर ज्यादा का टेम्परेचर यानी कि करना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि मैक्सिमम से मैक्सिमम टेन परसेंट, ठीक है, मैक्सिमम से मैक्सिमम आप लगाओ टेन परसेंट, यानी कि जो टेम्परेचर है अगर हम जीरो केल्विन से ज्यादा कर दें, ठीक है, जीरो केल्विन से ज्यादा कर दें तो टेन परसेंट यानी कि इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे बच्चों, ब्रेक करेंगे कोवालेंट बॉन्ड को। टेन परसेंट इलेक्ट्रॉन ब्रेक करेंगे कोवालेंट बॉन्ड को, और कहां आ जाएंगे, कहां आएंगे बच्चों, कंडक्शन बैंड में, ठीक है, समझ में आया यहां तक? देखो तो दस परसेंट बच्चों कितने हो गए, इलेक्ट्रॉन जनरेट हुए, समझ में आया बच्चों? यहां से देखिए, यानी कि number density ten percent electron और टेन परसेंट होल यहां से क्रिएट हुए जब हमने उसका टेम्परेचर बढ़ाया, यानी कि थर्मली जनरेटेड है ये, ठीक है। अब जैसे हमने जो इंप्योरिटी ऐड की है, फास्फोरस की इंप्योरिटी ऐड की, तो वहां से ये फ्री इलेक्ट्रॉन निकले हैं। तो फ्री इलेक्ट्रॉन बच्चों कहाँ एग्जिस्ट करेंगे, वो करेंगे डोनर एनर्जी लेवल। ये देखो, ये इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये कौन से हैं, यही तो है बच्चों वो जो सरप्लस इलेक्ट्रॉन थे। ये क्या है हमारे सरप्लस इलेक्ट्रॉन थे, इन्होंने ये डोनर एनर्जी लेवल क्रिएट किया है। अब इनका देखो यहां से लेकर कंडक्शन बैंड से लेकर यानी कि डोनर एनर्जी लेवल का जो गैप है, ठीक है, एनर्जी गैप है, वो कितना है, वो बहुत कम है। वो कितना है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव है। किसके लिए, सिलिकॉन के लिए, ठीक है। ये किसके लिए है, सिलिकॉन के लिए। अगर हम जर्मेनियम का लेते हैं तो जर्मेनियम के लिए होता है zero point zero one electron volt, ठीक है। ये, ये कौन सा है बच्चों, ये एनर्जी गैप है डोनर लेवल से कंडक्शन बैंड के बीच का, डोनर लेवल से, डोनर एनर्जी लेवल से कंडक्शन बैंड के बीच का, ठीक है। ये बहुत कम है। अब यहां से तो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, आसानी से यहां चले जाएंगे, ठीक है। ये, ये सा, ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, ठीक है, आसानी से चले जाएंगे। तो ये जाने वालों की संख्या क्या है बच्चों, नाइन्टी परसेंट। कितनी है, नाइन्टी परसेंट। तो नंबर डेंसिटी यहां से इलेक्ट्रॉन की कितनी है, नाइन्टी परसेंट। आया बच्चों समझ में, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, तो सौ परसेंट हो गए ना हमारे इलेक्ट्रॉन, सौ परसेंट हो गए, ठीक है। नाइन्टी यानी कि टेन परसेंट गए हमारे जो थर्मली जनरेटेड थे और नाइन्टी परसेंट गए जो हमने इंप्योरिटी ऐड की है, ठीक है, उससे।
यहां तक बिल्कुल आपको ये पूरी पिक्चर क्लियर हो जानी चाहिए बच्चों, ठीक है, ठीक है। उसके बाद यहां देखो, अब नेक्स्ट चलते हैं हम, नेक्स्ट चलते हैं। अब यहां पर देखें, अब मैंने आपके लिए ये देखो कुछ बातें लिखी हैं, आप इसको नोट करें। देखो, अ, अगर हम बात करें बच्चों आयनाइजेशन एनर्जी की, जो कि किसको चाहिए, फिफ्थ वैलेंस इलेक्ट्रॉन को, वो बहुत कम, कम है देखो, ठीक है। कम इलेक्ट-, कम एनर्जी भी मिले ना तब भी वो वहां से आसानी से जा सकता है कंडक्शन बैंड में, ठीक है। अब वो फॉरबिडन गैप से बहुत कम है, फॉरबिडन गैप से बहुत कम है। देखो जर्मेनियम के लिए मैंने क्या बताया, 0.01 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, जबकि एनर्जी गैप क्या है, 0.72 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। सिलिकॉन के लिए कितना है, 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, जबकि एनर्जी गैप कितना है, 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो समझ में आया इतना? तो रूम टेम्परेचर पर बच्चों, रूम टेम्परेचर पर दिस इलेक्ट्रॉन जो, जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन था वो क्या होगा बच्चों, फ्री होगा, ठीक है, फ्री सेट हो जाएगा और कहां चला जाएगा, कंडक्शन बैंड में, और इलेक्ट्रिकल कंडक्शन के लिए वो अवेलेबल होगा, इलेक्ट्रिकल कंडक्शन के लिए अवेलेबल होगा, आसानी से इलेक्ट्रिकल कंडक्शन होगा, कंडक्टिविटी बढ़ गई, ठीक है, कंडक्टिविटी यहां पर बढ़ जाती है। तो याद रखेंगे बच्चों, याद रखेंगे, पेंटावैलेंट इंप्योरिटी क्या करता है, वन इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है पर एटम, वन इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है पर atom, and hence they are called donor impurity. हम क्या बोलेंगे इसको, डोनर इंप्योरिटी बोलेंगे। तो so conductivity increase with doping, इसका मतलब क्या हुआ कि डोपिंग करने से कंडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, डोपिंग करने से कंडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है। More doping more donor impurity, more doping more donor impurity and more free electron, and more free electron, ठीक है। तो ऐसे हम प्योर सेमीकंडक्टर को इंप्योर करके, ठीक है, क्या करके, इंप्योर करके उसकी कंडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन आता है बच्चों, और बच्चे इसमें बहुत कंफ्यूजन में पड़ते हैं, ठीक है। देखो अब हमने देखा कि यहां पर नंबर डेंसिटी, नंबर डेंसिटी जो है इलेक्ट्रॉन की वो ज्यादा है, मैंने क्या यही बताया ना आपको, नंबर डेंसिटी वो क्या है, मच ग्रेटर देन है होल से, होल से ज्यादा है ना, ठीक है।
आया बच्चों समझ में? ये मैंने बताया आपको। अब इसको बच्चे गलत लेते हैं, ठीक है। तो इसी करके, क्योंकि यहाँ पर नंबर डेंसिटी इलेक्ट्रॉन की ज्यादा है, इसी करके हम इसको क्या बोलते हैं, N टाइप। क्या बोलते हैं, N टाइप Semiconductor बोलते हैं, क्योंकि इसमें लार्ज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार्ज कैरियर इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, जनरेट होते हैं, ठीक है। तो चार्ज क्या होगा, यानी कि पूरे सेमीकंडक्टर पर चार्ज क्या होगा, ठीक है। So many people think that N type semiconductor has a large number of free electron. यही मैं बताने वाला था आपको। कहीं क्या लोग क्या सोचते हैं अभी, large number of free electron है, तो so total electric charge N type semiconductor में वो क्या होगा, नेगेटिव होगा। But this assumption is wrong, ठीक है। अरे भाई, जो N टाइप सेमीकंडक्टर है उसमें large number of free electron तो हैं, ठीक है, पर हमारा जो N टाइप सेमीकंडक्टर है वो न्यूट्रल है। वो क्या है, न्यूट्रल है, ठीक है। बट हमारा जो आ, हमारा जो N टाइप सेमीकंडक्टर है वो क्या है, न्यूट्रल है। यानी कि इसमें क्या होगा, free electron is given by pentavalent, यानी कि पेंटावैलेंट एटम था वहाँ से हमें फ्री इलेक्ट्रॉन मिला ना, ठीक है। तो ये क्या हो गया, न्यूट्रल हो गया। ये क्या हो गया, न्यूट्रल, ठीक है। याद रखेंगे बच्चों, याद रखेंगे, जो सेमीकंडक्टर है वो न्यूट्रल रहता है, ठीक है। क्या होता है, न्यूट्रल रहता है। जो फ्री इलेक्ट्रॉन आए थे वो कहाँ से आए थे, पेंटावैलेंट जो इंप्योरिटी ऐड करी थी वहाँ से आए वो, ठीक है। ये थोड़ी ना अभी इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो गए, नंबर डेंसिटी इलेक्ट्रॉन की ज्यादा होगी तो वो क्या हो गया, उस पर चार्ज, नेगेटिव चार्ज ज्यादा हो गया, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ये था बच्चों N टाइप सेमीकंडक्टर। क्या था, N टाइप सेमीकंडक्टर। तो बच्चों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, ठीक है, तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, शेयर करें, ठीक है। तो बहुत इजी कंसेप्ट को लेकर मैं आपके सामने आता हूं। तो बच्चों आज के लिए इतना ही।